अगर मानों तो मोज़ी रुखो, अगर ना, ख्याले इसमान, बंदगी करते आस्टित देखते, उस पोर दीन दुखियारे इसमत के बारे, दबंग लोग जमाए रफ़ने को अपनी सत्ता, चलाते, चलाते उसका, उसका खोटा खिलता, है राते ये, कि जो हुआ, जो खोटा, वोर सब, सब खुदा की मर्जी, रभू की इच्छा, बंदे नेता, लेकर, लेकर खुदा का नाम, भावार का नाम, खड़े करते मंदिर मस्जित, बनाते, बनाते आवाम को गुला, मंदिर मस्जित, गिर्जा खुटवारा, शत्रंच के हाथी भोडे उनके, हाथ, हाथ, महरे उनके, पिटे, पिटे तो सिर्फ गरीद के प्यादे, फिर्भी करते उनको लेकी, पूछते उनको रात और दिन, जो नहीं उनके, उनका ख्या नहीं कभी कोई काम, मगर, मगर अक्स खुदा, अक्स खुदा का बहुत खुशूरत, पुर्सुकू, पुर्अमन, तभी एद़की तक्लीग करते लेख़गा नहीं शायर और होड ड्रामाईगाद, मैंने भी, मैंने भी इस नासत्रके ली चुनायक मया मुहाबरा, खालिस मुहाबरा बनाने को इसको पूर लुक्स, पूर मदा, नाराय, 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 भी लिया प्रभू, ये, यह सब क्या कुछुक्र है? कहा था ना प्रभू? ध्यान से सुन लीजिए बहुत बड़ा कुछुक्र है जिसे मैं हमेशा से देखता आया हूँ आ, हाँ, शुरू-बरू हो रहे हैं प्रभू, प्रभू, न्याय के स्रोत को प्रडाव हम न्याय के सिरोत नहीं हैं लेकिन प्रभू अरे जैसा न्याय तुम करते हो उसके सिरोत नहीं है कोई कुटा की हो गए प्रभू बिल्कुल हुई तुमने इस गरीब पासी किसान की जमीन का कब्जा उस जालिम जमीदार को सौब दिया तुम लोग जमीदार की जमीन पर बैठे थे नहीं प्रभू जी नहीं जमीन तो इस गरीब की थी उस जमीदार ने तो चल करके धोखे से ले ली अब इसके लिए तो प्रभू पेशकार को बनाना होगा अब ऐसे केस तो ना जाने हजारों आते रहते अब इसमें मैं क्या करसता क्या मतलब तुम्हारा तुम क्या रोज जमीन देना कर लेते हो अब क्या करे प्रभू इन लोगों के पास एक एक चीज है क्या जमीन जिसे ये लोग गिर्वी रखकर कर्ज लेते रहते क्या कर्ज पासी तुमने कर्ज रही था हाप प्रभू लेकिन उससे पूरे दस गुना ज्यादा ब्याज लोटा चुका हो देखिये रिसीद कागो लेकिन ठीक कह रहा है नारत दस गुना से ज्यादा ब्याज लोटा चुका है अब प्रभू अरे जद साहा ये क्यों नहीं देखा आपकी आठों पर क्या पट्टी बनी थी सत्य अचन प्रभू लेकिन माकूल सच नहीं अब आखों परबंदी होती तो खोल भी लेता लेकिन मेरे तो हाथ भी बने है कानून से इसलिए अब आखों से नहीं प्रभू कानों से देखता हूँ और सुनता हूँ क्या रहा है नारद ये कानों से देखता है ये अपू वकील लोग जो इन्हें बहस में सुनाते हैं ये वही देखते हैं और सुनते है ना बिल्कुल जही आरदी हट रभू अब जब्विदार के वकील ने दिखाया लेकिन इस पासी किसां के वकील ने नहीं दिखाया तो फिर जाओ जाओ और उस उस धूरत वकील को बुलाओ जिसने जिसने अदालक में सच नहीं दिखाया फिर प्रभू मेरी एक अर्दास है आज नहीं आज तो हम इस गरीब पासी को उसकी जमीन दिलाने आएं इसकी जमी आप दिलाएंगे कोशिश कर लिजे प्रभू लेकिन दिला नहीं पाएंगे क्या कावे तुने अहाँ शिष्टिता से प्रभू शिष्टिता से माल हाली के केस में अदालत मिलाकर बिठा लेगा सच कह रहा है यह बेचारा कुछ नहीं कर सकता जब तक आनून नहीं बतलेगा नारथ चमतकार हो गया नारथ हमारे सर का दर्द बिल्कुल दूर हो गया अब तो हमें किसी की वानी सुनाई नहीं दे रही ना उसकिसान की ना उसकी पत्नी की हम चा रहे हैं नारथ फिर से स्वर्ग की ओर कितना शान्त कितना सुखमे और कितना सुकून भरा होता है जब जब कोई आवाज हो ही ना या फिर कोई आवाज कोई भी आवाज सुनाई ही न दे सब चले गए धर्टी छीनने वाले भी चिनवाने वाले भी और खोर दिलवाने वाले भी बस मैं और आप खामने ले गए वैसे तेरा रोल ही क्या थो मैं तो एक आवाज हो जो हो रहा है आप सब को दिखा दिया है जो यथार है उस पर से परदा हिता दिया सोचने की बात तो ये है कि इंसान की आपि मेन हम सब के दुप्ता अस्कारण क्यों ही कौन है जो इंसान को इंसान के तो उससे निजाद दिलाएगा आज जो हमसे आपने देखा उसे पाफ तो मेरे पास एक ही जवाब इंसान वो इंसान ही है जो दुख देता है वो इंसान ही तो है जो दुख सहता है और वो इंसान ही है जो दुख दूर करता है इसे आभी है और इसे नीची ही क्या कोई सच है मुझे तो नहीं माजो और शायद आप ही ना जानते कभी जान पाए और इसकत से कम बिले तो मुझे बतागी का दरू फिल्हान दो ना राए ना राए